स्टूदेंस लॉगडाउन में सभी को स्टडी में कुछ नो कुछ प्राउब्लम्स आ रही हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है हमने ओनलाइन टीचिंग स्टार्ट कर दी है हम वन बाई वन करके सभी टॉपिक्स की यूटूब पे वीडियो अपलोड करते रहेंग कि आपको 24-48 hours तक आपका solution हो जाएगा तो आपने घबराना नहीं है बिल्कुल भी और students हमारी request है आप से आप घर पे रहें सेफ रहें तो students आज का हमारा टॉपिक है कि हम study को lockdown में continue कैसे करें तो major ली देखो हमने बोर्स की classes उठाई है 10th class और प्लस 2 और बीज में प्लस 1 भी उठाई है क्योंकि कोई बचा नया नया प्लस 1 में stream change करता है अभी मैंने फिलहार ये non medical और medical के लिए बनाया है ठीक है students तो देखो class 10 10th में जो गए हैं उनको majorly अभी क्या होगा math और science का डर रहेगा कि मैं math कैसे करूं और science कैसे करूं तो आपने क्या करना देखो सबसे पहले math अगर आपके पास book नहीं है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है आप जाईए net पे और सब वहां पे search करिए कि मुझे math की book चाहि रही कि हमें chapter समझाएगा कौन तो students हमारे चैनल पे 10th class के math के chapter वाइस chapter topic update होते रहेंगे आप हमारे पास आईए हमारे चैनल पे और आप one by one करके सारा chapter देख सकते हैं वहीं बात रही science की तो science के अभी आप पहले book की PDF डाउनलोड कर लो अगर आप से PDF डाउनलोड नहीं मिल आप मुझे comment करो even मैं आपको send कर दूंगा ठीक है mail पर या कोई और तरीके से मैं आपको भेज दूंगा आपके पास तो इसका भी मैं क्या करूंगा आपको one by one क्या है आपको science के topic हम समझाते रहेंगे कोई doubt होगा फिर भी आप हमें comment भी कर सकते हैं ठीक है और हम आपको उस और बचों को तुछ डर रहता है कहां से शुरू करें क्योंकि plus two के तो physics में electricity वाले पास जादा है तो बचों को डर रहता है कि कैसे करें तो घबराने की कोई बात नहीं physics के एक दो topic हम upload कर चुके हैं ठीक है और chemistry, maths, bio ये सभी topic हम one by one आपके क्या है अपडेट करते रहेंगे आपके ये चैनल पे तो आप आईए और one by one देखिए ठीक है आप personally मुसे सवाल भी पूछ सकते हैं कि sir मुझे ये नहीं समझा रहा है तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं आपको पूरी तरह से solution बता दूँ और physics की बच्चों को होता है मैं कौन सी book लूँ तो मैं बता देता physics की numericals और दोनों चीज़ों के लिए अच्छा जो cbsc के लिए मैं बोल रहा हूँ वह है आपकी sl aroda तो आप sl aroda book खरीती है और sl aroda में आपको काफी अच्छा content मिल जाएगा और बात रही chemistry की तो आप chemistry की modern भी चला सकते हैं अच्छी है book और इसके कुछ notes भी है वह मैं आपको pdf मैं नीचे link में डाल दूँगा या मैं आपको अगले video में send कर दूँगा ठीक है अब बात रही math और bio kit math तो आप ncrtb follow कर सकते हो कोई दिकत नहीं है ठीक है और biology की भी मैं आपको book में पूरा link pdf में दे दूँगा description में अब रही बात plus one की अब plus one वाले बच्चे क्या रहते हैं वो रहते हैं की confused यार हम कैसे शुरू करें अभी तो हमने plus one non medical लेनी है या हमने ली है तो मैं किस तरह से शुरू करूँ plus one को तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है आप physics में सबसे पहले अगर आपको availability बनती है तो आप SL की book ले ले नहीं बनती तो आप मुझे comment करो मैं कोशिश करूँगा कि आपको plus one की मैं notes की copy PDF आपके पहुचा दूँ और बात रही chemistry की तो chemistry की आप chemistry के भी one by one आपको notes मिलते रहेंगे वीडियोस upload होती रहेंगी और maths और bio का भी maths की तो आप ncrt download कर सकते हैं ठीक है maths की ncrt काफी है आप उसको download करो one by one हम आपको upload करते रहेंगे और वहीं बात bio की मैं link फेज़ रहेंगा तो students आपको घबराने की कोई बात नहीं है चाहिए class boards की हो 10th plus 2 boards है चाहिए class plus 1 हो नए नए गए हुआ आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं books मैंने बता दिया physics की special आप SL ले लो अगर आपने model लेनी है या कोई और writer लेना है तो आप ले सकते हो पर मेरा खुद का अरभव है कि SL Aroda मुझे अच्छी लगी है पढ़ने में और student video आपको मिलती रहेगी ठीक है day by day फिर भी कोई doubt आता है जो आप मुझे comment करें तो students हम कल से chapter wise chapter article solve करेंगे math के question करेंगे ठीक है students कोई doubt आता है फिर भी आप मुझे comment कर सकते है thank you students